इस मंदिर में चड़ता है सिग्रेट का चड़ावा और भुलेनाद उड़ाते हैं उसका धुआ नमस्कार दोस्तों आपका अमारे चैनल में स्वागत है आज हम आपको रूबरू करानी जा रहे हैं भगवान सीर के एक अनोखे रूप से जो सिग्रेट का कस ही नहीं लगाते बलकि सिग्रेट के धुए को हवा में भी उड़ाते हैं हिमाचल परदेश के अरकी सोलन जिले में मौझूद है लुट्रू महादेव मंदिर सिग्रेट पिते हैं भुले नाद इस मंदिर की खासियत यह है कि यहां दरसन के लिए आने वाले सभी भग सिवलिंग के रूप में विराजमान भगवान भुले नाद को सिग्रेट अर्पित करते हैं और भगवान सिव यहां आने वाले भक्तों को नाराज नहीं करते बलकि उनके द्वारा अरपित किये हुए सिगरेट को पीते हैं खुद बखुद सुलगती है सिगरेट लुटरू महादेव मंदिर में सदियों से सिवलिंग को सिगरेट पिलाई जा रही है आप इसे चमतकार का नाम दे या फिर अन्दविस्वास का लेकिन ये सच है कि इस सिवलिंग पर सिगरेट अरपित करने के बाद उसे कोई सुलगाता नहीं बलकि ये खुद बखुद सुलगती है और इसमें से धुआ भी कुछ इस तरह से निकलता है जिसे देख कर ऐसा लगता है कि जैसे सुयम भोले नाद सिगरेट पी रहे हो सिवलिंग पर जलते हुए सिगरेट के अदबुत नजारे को देखने के लिए लोग इसे कैमरे में केद करने से खुद को नहीं रुक पाते और इसका वीडियो बना कर अपने साथ ले जाते हैं इस मंदिर से जुड़ी कई माननेता हैं जिस तरह लुट्रू महादेव मंदिर में बाबा के सिगरेट पिने का किस्सा किसी रहसे से कम नहीं ठिक उसी तरह इस मंदिर का सिवलिंग भी अपने आप में बहत अनुखा है इस मंदिर में मौझूद सिवलिंग पर जगए जगए गड़े बने हैं और इनी गड़ों में लोग सिगरेट को फसा देते हैं और इस मंदिर को सन 1621 में बनाये गया था इस मंदिर के निर्माण की पिछे ऐसी माननता है कि बागल रियासत के ततकालिन राजा को सपने में दरसन देखकर भगवान सिव ने ही मंदिर बनाने का आदेश दिया था इस लुट्रो महादेव मंदिर से जुड़ी एक माननता यह भी है कि भगवान सिव ने काफी समय इस गुफा में गुजारा था उन्होंने इस गुफा का इस्तमाल घर की तरह किया था बहराल बोले नात की लिला तो वो स्वैम ही जाने लेकिन अगर आप भी इस चमतकार को अपने आँखों से देखना चाते हैं और भोले बाबा की किरपा पाना चाते हैं तो सिगरेट के चड़ावे के साथ हाजिर हो जाएए बाबा के इस दरवार में और अपने आँखों से खुद देख लीजिए बाबा को सिगरेट का कस लगाते हुए इसी प्रकार और भी रोचक जानकारी के लिए आप अमारे चैनल को सब्सक्राइब लाइक वसेयर करें अमारे चैनल में विजिट करने के लिए धन्यवाद